एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आज बनाने जा रहे हैं बहुत ही प्यारा और खूबसूरत सा डिज़ाइन का डोरमेट। मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। देखिए दो प्रकार की हमने ये ऊल ले रखी है, ठीक है। आप इसे साड़ी चुन्नी से अगर आपने डोरमेट बनाया है तो आज के डिज़ाइन देखिए जो मैंने डोरमेट बनाया था, जैसे आपके पास कभी ऐसा होता होगा कि आप डोरमेट बनाते होंगे और आपका डोरमेट छोटा हो गया, आप उसे बड़ा करना चाहते होंगे तो उसके लिए आपको ये नहीं पता होगा कि हम इसे कैसे बड़ा करें। तो हमने सोचा है कि क्यों ना आज आपके लिए इस तरीके की वीडियो बनाई जाए कि आपको हेल्प मिल सके कि अगर आपका कभी डोरमेट छोटा हो गया तो आप उस डोरमेट को किस तरीके से बड़ा बना सकते हैं। इस चीज़ को आज हम इस डोरमेट में सीखेंगे और ये दिखाएंगे कि किस तरीके से आपको इस डोरमेट को बड़ा बनाना है और छोटा कर, अगर आपका बड़ा हो गया है तो आप इसी के अकॉर्डिंग जैसे छोटा बनाइए, उसी में आप न्यू कलर की कोई डिज़ाइन मतलब उसमें ऐड करके उस चीज़ को और अच्छा लुक दे सकते हैं। इसलिए मैंने इस तरीके का डोरमेट आज बनाने का सोचा है कि आपको काफ़ी सुंदर और खूबसूरत डोरमेट को और भी सुंदर कैसे बना सके। तो इसलिए हमने सोचा है कि आज इस तरीके की वीडियो बनाई जाए क्योंकि आपको इस तरीके की ज़रूरत पड़ती ही होगी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले हम इस तरीके से दो ऊल हमने इसमें लिए हैं और जो भी हमारे पास देखिए इस तरीके से जैसे हमने ये डोरमेट बनाया था, ये हमारा डोरमेट छोटा है तो इसे हमें कैसे बड़ा करना है। देखिए इस तरीके से हमने डोरमेट बनाया, कोई भी डोरमेट आप बना लीजिए। बनाने के बाद देखिए इस तरीके से जैसे बीच में होता है इस तरह से फ्लावर लगाएंगे और यहाँ पे इस तरीके से प्यारा सा डिज़ाइन है। इसकी वीडियो मैंने कल अपलोड कर रखी है, आप चाहे तो वहाँ से देख सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से जब से हमारा डोरमेट कोई भी छोटा हो गया तो हमें उस तरीके यहाँ पे इसको बड़ा बनाने के लिए देखिए इस तरीके से इसे रखते हैं साइड में और नेक्स्ट कलर के आप यहाँ पे धागे ले लीजिए, ठीक है। आप साड़ी चुन्नी से बनाए हैं तो उससे भी ले सकते हैं। प्रोसेस मैं जो बताऊंगी सेम ही रहेगा। तो देखिए सबसे पहले आपको यहाँ पे फंदे ले लेने, जितना बड़ा आपको सोचना है कि आपको थोड़ा सा कितना बनाना है, थोड़ा सा कितना बड़ा करना है, जैसे कि यहाँ पे है आपको यहाँ पे इतना बड़ा करना है, इतना बड़ा करना है, उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे फंदे ले लेने हैं, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे देखिए दो, दो चार, दो छः, दो आठ, दस, बारह, पंद्रह, ठीक है, बारह, तेरह, तेरह फंदे हमने लिए हैं यहाँ पे। उसके बाद देखिए सबसे पहले इस तरीके से देखिए सबसे पहले हमने इसकी एक रो बना ली। ऐसे ही फंदे डालने के बाद देखिए इस तरीके से यहाँ पे हमने एक रो बनाई। उसके बाद देखिए यहाँ से सबसे पहले इस तरीके से आपको एक फंदा देखिए यहाँ से आप उल्टी साइड से स्टार्टिंग कीजिए डिज़ाइन को, तो यहाँ से देखिए इस तरीके से एक और दो, दो फंदे हमने इस कलर से बनाए, ठीक है। और यहाँ पे बाकी बचे हुए फंदे देखिए इस तरीके से आपको करने हैं।
एक बिल्कुल आसान तरीके से और बहुत ही स्लो तरीके से आपको बता रहे हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ सके, कोई भी प्रॉब्लम ना हो आपको बनाने में इस डिज़ाइन को, ठीक है। आप चाहे तो यहाँ पे ऊपर की साइड स्टार शेप भी बना सकते हैं और चाहे तो दोनों तरीके आपको बताएंगे इसी एक डिज़ाइन में, ठीक है। यहाँ पे देखें आप इस तरीके से सभी फंदों को यहाँ पे बुनेंगे, ठीक है। किनारे का फंदा हमें सीधी साइड से लेना है। अगर ऊल से बना रहे हैं तो ऊल से भी बना सकते हैं, साड़ी चुन्नी से बनाना चाहें तो उससे भी बना सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे सीधी साइड से, सीधी साइड से हमें सेम प्रोसेस में बनाना होगा, जो जिस कलर से फंदा है उसी कलर से हमें बनाना होगा। देखिए इस तरीके से यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ठीक है। दस फंदे बुने, पलट दिया और देखिए ये ग्रीन कलर को हम आगे की साइड लेंगे, ठीक है। एक और दो। तो फर्स्ट रो में हम इस तरीके से इन सभी फंदों को बुनेंगे। उसके बाद देखिए अभी आपको क्या करना है, यहाँ पे इसे उतारना है और नेक्स्ट फंदे से एक, दो, दो फंदे हमने सेम प्रोसेस में बुने। उसके बाद देखिए यहाँ से एक और दो, दो फंदे हमने ऊपर की साइड फिर से बनाए और यहाँ से बाकी बचे हुए फंदे इस तरीके से बनाएंगे। ऐसे ही सिंपल उल्टा सीधा दोनों साइड से बुन लेंगे, जैसे नेक्स्ट रो में हमने बनाया है। यहाँ से देखें इस तरीके से पलट देंगे सीधी साइड से, ठीक है। अब यहाँ पे सीधी साइड पे जो जैसा है वैसे ही बनाना है। अब देखिए इस तरीके से हमने यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः रो हमने दो दो करके ऊपर की साइड यहाँ पे ग्रीन फंदे बढ़ाए और यहाँ पे एक, दो, तीन, तीन रो में हमने यहाँ पे दो दो करके फंदे छोड़े, ठीक है। क्योंकि हमारा जो ऊपर का साइड होता है वो थोड़ा सा फैला हुआ होता है, नीचे की साइड हमें थोड़ा सा डाउन करना रहता है, क्योंकि जब हम यहाँ पे ज्वाइंट करेंगे, देखिए यहाँ पे जब ज्वाइंट करेंगे तो यहाँ का डोरमेट आपका जो है कम रहेगा और यहाँ का स्पेस आपका ये वाला ऊपर की साइड ज़्यादा रहेगा। तो यहाँ पे एक दो रो में हम फंदे इस तरीके से ले लेंगे। उसके बाद देखिए नीचे की साइड एक, दो, तीन, चार, पाँच और देखिए यहाँ से सीधा साइड, किनारे का सीधा साइड लेंगे तो आपको सिलाई करने में बहुत आसान पड़ेगा। तो देखिए यहाँ से अब इस तरीके से ऊपर की साइड जाएंगे, सभी फंदों को जो जैसा है सेम प्रोसेस में बुनते रहेंगे, ठीक है। यहाँ पे सभी फंदों को हमें बुन लेना है। इस चीज़ को आप देखिए, आप अगर बनाएंगे तो एक बार जैसे कोई भी डिज़ाइन आपने सिंपल तरीके से बना ली, उसमें आपको कोई भी डिज़ाइन को ऐड करना है तो आप इस तरीके से ऐड करके बना सकते हैं। तो इससे क्या होगा कि आपका जैसे दो कलर पहले है, आप एक्स्ट्रा कलर ऐड करना चाहते हैं तो आसानी से ऐड कर सकते हैं। तो देखिए अब यहाँ पे आप इस तरीके से देखिए, अभी तक कि हम यहाँ पे ऊपर की साइड दो दो फंदे बढ़ा रहे थे ना, अब यहाँ से देखिए इस तरीके से ओ सॉरी, यहाँ पे देखें देखें यहाँ पे हम दो फंदे हम नीचे की साइड, इसे ग्रीन धागा आगे की साइड करेंगे और यहाँ पे एक और दो इस तरीके से। अब यहाँ पे हम नीचे की साइड फंदे डाउन करेंगे। यहाँ पे हमें पान बनाना है तो उसके लिए आप देखिए यहाँ पे दो दो करके नीचे की साइड जाएंगे, जैसे दो दो करके ऊपर की साइड आए हैं, ठीक है। आप देखें इस तरीके से हमने इतना डिज़ाइन देखिए यहाँ पे इतनी एक दो तीन चार पाँच, पाँच पत्तियाँ यहाँ पे बना ली। उसके बाद देखिए इस तरीके से सबसे पहले आपको यहाँ से फिर से देखें एक बार, यहाँ से इस एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह और यहाँ से सीधी साइड से लेंगे बारह, ठीक है। इस तरीके से देखिए यहाँ पे हमने ये हाफ पत्ती नीचे की तरफ डाउन कर दी। उसके बाद देखिए यहाँ पे नेक्स्ट आपको इस तरीके से बनाना है, एक दो, दो फंदे यहाँ पे बुनने हैं ग्रीन कलर से, बाकी फंदे यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस और यहाँ से सीधी साइड से ग्यारह और पलट देना है, ठीक है। अब यहाँ पे इस तरीके से सभी फंदों को एक रो में जैसे इस तरीके से दो दो करके ऊपर की साइड हम बढ़ा रहे हैं वैसे ही बनाते जाना है। तो वीडियो मेरी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर आप लोग सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके और आप डेली एक डिज़ाइन को देख सकें। तो इस तरीके से उसके बाद आपको देखिए कोई भी प्रॉब्लम आती है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप पूछ सकते हैं, मैं उस तरीके आपके कमेंट का रिप्लाई दे दूंगी, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखिए आपको इस तरीके से फिर से ऊपर की साइड पे एक दो फंदे यहाँ पे हमने बनाए, ठीक है। उसके बाद एक और दो, दो फंदे ऊपर की साइड हम फिर से जाएंगे। देखिए आप यहाँ से ऑरेंज कलर को बुनेंगे इस तरीके से, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और यहाँ से सीधा देखिए इस तरीके से। अब यहाँ पे हम इसी तरीके से देखिए इस तरीके से हम डिज़ाइन को बना लेंगे। उसके बाद देखिए आपको यहाँ पे क्या करना है, इस तरीके से आप यहाँ पे इस तरीके से किनारे पे रख के यहाँ से आप इसकी सिलाई कर दीजिए, ठीक है। इस तरीके से आप बनाएंगे तो देखिए यहाँ पे आपको डिफरेंट लुक आ जाएगा आपका। इसी तरीके से हम कंप्लीट डिज़ाइन बनाएंगे, ठीक है। तो देखिए इस तरीके से आपको बनाना है, ठीक है।